Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंस का lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हमारे नाइन्थ स्टैंडर्ड के लिए साइंस सब्जेक्ट का जो हमारा चैप्टर चल रहा था फ्रेंड, जिसका नाम है chapter number 14 substances in common use. आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर 5 आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। एंड साथ ही में दोस्तों आपको बता दें कि ये जो लेक्चर नंबर 5 है हमारा इस चैप्टर का आखिरी लेक्चर हो जाएगा, यानी कि फाइनली हमारा जो चैप्टर नंबर 14 है ये हो जाएगा टोटली कंप्लीट। ठीक है दोस्तों, तो फिर हम जब नेक्स्ट लेक्चर लेकर आएंगे आपके लिए तो उसमें हम आपके लिए और एक न्यू चैप्टर की शुरुआत करेंगे। तो चलिए, कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स रह गए हैं, थियोरेटिकल टॉपिक है total, that's why screen recording पे हम लेकर आ गए हैं आपके लिए। टोटल थियोरेटिकल टॉपिक है, तो ये आपको याद रखने वाली चीज़ें हैं, बट इसका कंसेप्ट भी जो है वो मैं समझा देता हूं आप लोग, और जरूर से इसको आप लर्न कर लीजिएगा। ठीक है, तो सबसे पहले चीज़ डिओड्रेंट। डिओड्रेंट सबको पता है दोस्तों, पहला टॉपिक है हमारा डिओड्रेंट। एंड डिओड्रेंट ऐसा कोई भी इंसान नहीं होगा, चाहे वो आप छोटे हो, चाहे आप बड़े हो, चाहे आपके पेरेंट्स हो, हर कोई आज के डेट में डिओड्रेंट इस्तेमाल करता है। यानी कि स्प्रे जो होता है हम अपने शरीर पर मारते हैं, परफ्यूम मारते हैं। ठीक है, तो दो चीज़ होता है, परफ्यूम जो होता है वो थोड़ा सा अलग होता है, जिसको हम लोग सेंट भी बोलते हैं हिंदी में, नॉर्मली सेंट मार रहे हैं हम लोग। ठीक है, खुशबू के लिए हम लोग मारते हैं, बॉडी का जो स्मेल आना चाहिए इसके लिए मारते हैं। लेकिन डिओड्रेंट is nothing but एक ऐसा टाइप का होता है जिसमें ज़्यादातर एक तरीके से आप बोल सकते हो स्प्रे जैसा नहीं होता है, वो एक कंटिन्यूस फ्लो में निकलता है। ठीक है, तो बेसिकली अगर हम बात करें डिओड्रेंट की, तो डिओड्रेंट का इस्तेमाल किया जाता है to prevent the body odour which is caused by the bacterial decomposition of the sweat. यानी कि हमें जो है पसीना जब निकलता है, आपको पता ही होगा कि हर एक इंसान को पसीना जरूर निकलता है, चाहे कम निकले, किसी को ज़्यादा निकलता है, किसी को कम निकलता है। तो जब भी पसीना निकलता है उसमें से कुछ बैक्टीरियाज भी निकलते हैं। ऑब्वियसली हमारे शरीर के ऊपर जब पसीना निकलेगा, बॉडी गंदी हो जाती है, तो बैक्टीरियाज भी जो है जमा होने लगते हैं। And because of that thing हमारा जो पसीना है वो स्मेल करने लगता है, हमारी बॉडी के अंदर ना अजीब सा एक स्मेल आने लगता है। ठीक है ना, आपने कभी महसूस किया होगा कि जब आप पूरे पसीने से लथपथ हो जाते हो, पसीने से भीग जाते हो, और जब सूखने के बाद आपको ना अपने बॉडी से एक स्मेल आएगा, और वो स्मेल किसका होता है? Because of the bacteria. तो वो चीज़ को दूर करने के लिए या फिर प्रिवेंट करने के लिए, ताकि किसी और को स्मेल ना आए और या फिर हमको खुद को स्मेल ना आए, तो हम क्या अप्लाई करते हैं? डिओड्रेंट अप्लाई करते हैं। एंड हर किसी को जो फ्रेगनेंट है डिओड्रेंट का जो स्मेल है वो काफ़ी अच्छा लगता है और हमें पूरे दिन फ्रेश रखने में यहाँ पे मदद करता है, ताज ताजगी रखने में हेल्प करता है। School children use deo on a large scale. ठीक है, जो छोटे बच्चे होते हैं, खासकर आप लोग के जो एज के स्टूडेंट है, स्कूल जाने के पहले, ट्यूशन जाने के पहले, हर टाइम पे देखा है हमने, हम भी जब छोटे थे तो यूज़ किया करते थे। यानी कि सर्वे के अकॉर्डिंगली सबसे ज़्यादा जो स्प्रे का इस्तेमाल करते हैं वो नॉर्मली जो एडल्ट बच्चे होते हैं या फिर जो छोटे बच्चे होते हैं वो लोग ही ज़्यादा करते हैं। स्टूडेंट्स लोग में भी ज़्यादा करते हैं टू इंप्रेस समवन, आप समझ सकते हो, इंप्रेस आप लोग को करना होता है किसी ना किसी को। ठीक है, तो आगे बात कर लेंगे, यहाँ पे और भी ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं डिओड्रेंट के बारे में अगर हम बात करें। डिओड्रेंट जो होते हैं इट कंटेन्स पैराबेन्स. क्या होता है इसमें बहुत सारे केमिकल्स प्रेजेंट होते हैं, उसमें से एक है पैराबेन्स जो कि methyl, ethyl, propyl, benzyl and butyl से बना होता है। आपको पता ही होगा मीथेन का जो बाय प्रोडक्ट, अल्काइन प्रोडक्ट होता है उसको मिथाइल बोलते हैं, इथाइल बोलते हैं, प्रोपाइल, बेंजाइल, ब्यूटाइल। ये एक तरीके का क्या होता है, केमिकल्स होता है, इसके साथ में अल्कोहल भी प्रेजेंट होता है। इसके लिए आपने देखा होगा, नोटिस किया होगा कि कभी भी डिओड्रेंट को अगर माचिस के थ्रू अगर हम लोग जलाने की कोशिश करें तो उसमें से आग जो है वो कैच कर सकता है। यानी कि वो क्यों कैच करता है? बिकॉज अल्कोहल उसमें प्रेजेंट होता है बहुत ज़्यादा तादाद में, ठीक है। इसके ऊपर हम एक्सपेरिमेंट जरूर से बनाएंगे। और एल्यूमिनियम कंपाउंड्स जो होते हैं ना, नॉर्मली अगर हम बात करें एल्यूमिनियम कंपाउंड्स एंड सिलिका जो है, इसका इस्तेमाल इसमें भी होता है। यानी कि एक तरीके से कुछ ऐसे प्रोडक्ट जो एल्यूमिनियम से बने हो और सिलिका से बने हुए, ऐसे भी प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल इसमें किया जाता है, ठीक है। अब ये जो डिओड्रेंट्स होते हैं ये भी बहुत सारे अलग अलग कैटेगरीज के होते हैं, टाइप्स के होते हैं। सबसे पहला टाइप हम लोग पढ़ेंगे वो है ऑर्डिनरी डिओ। नॉर्मल साधारण सा डिओ कैसा होता है? It contains a smaller proportion of aluminium, यानी कि इसमें एल्यूमिनियम के जो कंपाउंड्स है बहुत ही छोटे तादाद में, बहुत ही कम प्रपोर्शन में प्रेजेंट होते हैं। और ये ज़्यादातर इस्तेमाल होता है to decrease the odour of the sweat, यानी कि जो पसीना निकलता है उसका जो स्मेल आता है ना खतरनाक वाला, उसको रोकने के लिए बस काम आता है, ठीक है। अगला डिओ जो है वो है एंटीस्पेरेंट डिओ, ठीक है। तो एंटी पर्सपिरेंट डिओ जो होता है it decreases the extent of sweating, यानी कि कुछ डिओ ऐसे भी होते हैं जो अगर हम लोग मार लेते हैं ना तो जो हमें स्वेट आता है, यानी जो पसीना ज़्यादा आता है ना, तो वो उसको भी कंट्रोल कर लेता है, क्योंकि ऐसे ऐसे केमिकल्स उसमें मिले होते हैं। इसमें क्या होता है, लगभग it contains about fifteen percent of aluminium chlorohydrate. ये क्या करता है, जो भी स्वेट पोर्स होते हैं ना, जो होल होता है ना स्किन के अंदर, छोटे से बारीक से होल होते हैं जो आपको दिखता नहीं है, माइक्रोस्कोप में दिखेगा, उसको वो ब्लॉक कर देता है, क्लॉक कर देता है, रोक देता है। तो वहां से पसीना निकलेगा ही नहीं, तो हमारा शरीर जो है स्मेल करेगा ही नहीं। तो ये इसके लिए काम आता है और बहुत सारे लोग इसको इस्तेमाल करते हैं, लेकिन मेरी राय में इसको इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर आपके स्वेट जो है ब्लॉक हो जाएंगे तो ज़्यादा परेशानी हो सकती है, क्योंकि पसीना निकलना अच्छी बात होती है, बस उसके स्मेल के लिए आप अपना नॉर्मल फ्रेगनेंस वाला डिओ इस्तेमाल कर लो, बस हो जाएगा। तो ये जानकारी के लिए बस देना था आपको, दैट्स वाई हम लोग ये चीज़ बता रहे हैं। तीसरा टाइप का डिओ की बात करें वो है क्लिनिकल डिओ, यानी क्लिनिक में इस्तेमाल किया जाने वाला डिओ। इसमें क्या होता है, सम पीपल स्वेट हेवीली, यानी कि बहुत सारे ऐसे लोग आपको देखने मिलेंगे जिनका पसीना ऐसा निकलता है जैसे कि नदियां बह रही है, ठीक है ना। आपने नोटिस किया होगा बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं बहुत ज़्यादा स्वेट करते हैं, बहुत ज़्यादा पसीना उनको निकलता है, और वो पसीना ज़्यादा अगर निकलेगा तो उनके हार्मफुल इफेक्ट्स भी हो सकते हैं, उनकी स्किन खराब हो सकती है। तो क्लिनिकल डिओ जो होता है ये टाइप का, ये ऐसे लोग के लिए ही बना होता है। और इसके अंदर क्या प्रेजेंट होता है, 20 से 25% एल्यूमिनियम प्रेजेंट होता है। और खास कर पे जो लोग नॉर्मली जिनके पास घर में एसी वगैरह नहीं होता है, जिनको ज़्यादा पसीना होता है, तो वो लोग अगर खास करके बात करें तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और खास करके नाइट में अगर इस्तेमाल इस्तेमाल किया जाता है नॉर्मली बहुत लोग के द्वारा, ताकि रात में पसीना ना निकले सोते टाइम, ठीक है। अब इसके कुछ हार्मफुल इफेक्ट्स भी होंगे। डिओड्रेंट है, ऑब्वियसली ज़्यादा लगा दोगे तो हर चीज़ का, कोई भी चीज़ ऐसा नहीं है जो ज़्यादा इस्तेमाल करे तो फ़ायदा पहुँचाए, ऑब्वियसली ये इसका भी इस्तेमाल ज़्यादा करोगे तो नुकसान तो होना ही है। लेकिन इस्तेमाल करने से नुकसान क्या होता है, तो there is a possibility of various skin disorder, यानी कि बहुत सारे स्किन की बीमारियां हैं वो हो सकती है, स्किन कैंसर भी हो सकता है, बिकॉज इसमें जो केमिकल है एल्यूमिनियम क्लोरोहाइड्रेट, ये नुकसान पहुंचा सकता है और आपके स्किन को डैमेज कर सकता है।
नेक्स्ट अगर बात करें इसके हार्मफुल इफेक्ट की, तो वो है डिसऑर्डर्स, जैसे कि हेडेक, सर दुखना, अस्थमा होना यानी कि सांस लेने में तकलीफ होना, रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर, हार्ट डिसीज हो गया, ठीक है ना, सांस लेने में दिक्कत हो गया, होना, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का इंटेक, फिर हार्ट का प्रॉब्लम, ये सभी चीज़ हो सकता है अगर आप ये जो डिओड्रेंट्स होते हैं ये बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करोगे तो। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ कि ये डिओड्रेंट का टॉपिक आपको समझ में आ गया होगा। बहुत सिंपल सा टॉपिक था, इसमें ज़्यादा कुछ भी सोचने वाली बात नहीं है। अगला बात करेंगे जो है टेफ्लॉन। तो टेफ्लॉन एग्जैक्टली क्या होता है, यहाँ पे सबसे पहली बात यह है कि आपको समझना पड़ेगा कि टेफ्लॉन का मीनिंग क्या होता है। तो आपको पता होगा कि टेफ्लॉन जो होता है ना, it is use for coating cooking utensil. आपने देखा होगा, आपने सुना भी होगा, वो नॉन स्टिक वगैरह तावा वगैरह होते हैं, आपको पता है नॉन स्टिक यूटेंसिल्स होते हैं, उसके ऊपर एक लेयर होता है, जैसे आप उसके ऊपर हाथ फिराओगे ना तो आपको बहुत ज़्यादा स्मूथ महसूस होगा। तो वो जो स्मूथनेस आता है ना, वो एक कोटिंग की वजह से आता है, जिसको हम लोग बोलते हैं टेफ्लॉन कोटिंग। और सबसे ज़्यादा इसका इस्तेमाल कुकिंग यूटेंसिल, जो बर्तन वगैरह होते हैं ना, उसको कोट करने के लिए, और इंडस्ट्रियल इक्विपमेंट जो होते हैं ना, कुछ ऐसे होते हैं, उसको भी चढ़ाने के लिए, उसके ऊपर से कोट करने के लिए डालते हैं ताकि वो स्टिक ना हो, चिपके ना। और ये बनता कैसे है, it is the polymer of tetrafluoroethylene. एक केमिकल का नाम है टेट्राफ्लूरोइथिलीन, जिसका केमिकल नेम होता है पॉलीटेट्राफ्लूरोइथिलीन सी टू एफ फोर, यानी कि carbon two fluorine four and multiply by N, जितना भी आप लंबा लेना चाहते हो। इसकी प्रॉपर्टीज की भी चर्चा करेंगे। और नॉर्मली एक और चीज़ है, इसका इसका इस्तेमाल ना बहुत ज़्यादा कार वॉशिंग में भी होता है। कार वॉशिंग यानी कार के ऊपर एक कोटिंग, यानी कि जो कार का जो स्मूथनेस आता है ना, बाइक हो गया, कार हो गया, सबसे ज़्यादा कार में ही होता है। तो एक तरीके से इस मशीन से इसके ऊपर कोट किया जाता है ताकि जो लेयर है ना एकदम चिकना हो जाए, और जैसे ही आप उसके ऊपर छुओगे ना आपको बहुत चिकना महसूस होगा, सॉफ्ट महसूस होगा, स्मूथ महसूस होगा। साथ ही में इसके ऊपर जो कुछ धूल मिट्टी है ना ज़्यादा जमती नहीं है। तो प्रॉपर्टीज़ क्या है कि वाटर और oil will not stick to it, यानी कि इसके ऊपर अगर पानी आए या फिर तेल गिरे, कोई भी चीज़ इसके ऊपर चिपकेगा नहीं। तो इसीलिए ये टेफ्लॉन का कोटिंग किया जाता है बहुत सारे ऐसे कीमती आर्टिकल्स के ऊपर ताकि वो गंदा ना हो। Teflon coated articles are easy to clean, यानी यानी कि क्या हो गया कि इसके ऊपर अगर कुछ धूल मिट्टी जम भी जाती है तो आप एक सिंपल से कपड़े से पोंछ भी दोगे तो वो एकदम ईजिली क्लीन हो जाता है। इसके लिए लोग इसके ऊपर टेफ्लॉन का कोटिंग चढ़वाते हैं। यूजेस क्या क्या है, आप जैसे मैंने बोला आपको बहुत सारे यूजेस है। Teflon is a poor conductor of electricity, तो नॉर्मली क्या होता है कि इसके अंदर से इलेक्ट्रिसिटी बहुत अच्छे से पास नहीं होती है, इसीलिए टेफ्लॉन के क्लैडेड वायर्स जो होते हैं ना, एंड बहुत सारे पार्ट्स को इस्तेमाल किया जाता है high technological electrical equipments instruments बनाने के लिए। तो इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स और इंस्ट्रूमेंट्स बनाने के लिए इसका इस्तेमाल होता है, क्योंकि ये क्या है, बैड कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का। और बात करें इसकी यूजेस की, जो कि it is use for making non stick kitchen ware, जैसे मैंने आपको बताया नॉन स्टिक तवा होता है, नॉन स्टिक कढ़ाई वगैरह होते हैं। तो जो भी किचन में यूज़ किए जाने वाले यूटेंसिल्स होते हैं, बर्तन होते हैं, बहुत सारे आज के डेट में तो आप देखोगे तो ऑलमोस्ट सभी के ऊपर एक नॉन स्टिक लेयर कोट करके आता है। तो वो लेयर किसका होता है, टेफ्लॉन का होता है, याद रखना। And also it is use to give a Teflon coating of coloured metal sheet of two wheeler and four wheeler. आज के डेट में आपको पता ही है, जैसे मैंने बोला कि टू व्हीलर्स के ऊपर एंड फोर व्हीलर्स के बॉडी के ऊपर क्या किया जाता है, ये टेफ्लॉन का कोटिंग किया जाता है, जो कि नॉन स्टिक कोटिंग होता है, जिसके ऊपर कोई भी ऑयल या फिर कोई भी पानी का एक तरीके से स्टिकीनेस नहीं आएगा और आपकी गाड़ी जो है वो कम गंदी होगी। तो इसका इस्तेमाल किया जाता है ताकि डैमेज भी ना आ सके और हाई टेम्परेचर और रेन से भी बचाव हो सके उस चीज़ का, इसके लिए टेफ्लॉन कोटिंग करवाया जाता है। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूँ कि ये भी चीज़ आपको क्लियर हो गया होगा। बहुत ईजी टॉपिक था। नेक्स्ट टॉपिक की बात करेंगे, वो है पाउडर कोटिंग। तो पाउडर कोटिंग भी बहुत सिंपल सा टॉपिक है। नॉर्मली क्या होता है, एक पाउडर होता है, आपको बताऊंगा मैं। तो powder coating is a method of applying a layer harder than paint on the surface of an iron object to prevent from rusting. जैसे कि आपको बताया था मैंने, आपने इसके पहले के चैप्टर्स अगर पढ़े होंगे तो आपको याद होगा कि आयरन जो होता है, लोखंड के बने हुए जो भी सामान होते हैं उसके ऊपर जंग लग जाता है, यानी रस्टिंग हो जाता है उसके ऊपर। क्यों होता है? क्योंकि वो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करता है और फेरस ऑक्साइड बन जाएगा, तो उसके ऊपर जंग लग जाएगा एंड वो लोखंड लोखंड जो होता है वो कमजोर होने लगता है, करेक्ट है। लेकिन उसका इलाज क्या था, हमने देखा था उसके ऊपर अगर हम पेंट मार दें तो वो बच सकता है। लेकिन पेंट के अलावा और भी अगर अच्छा हमें मेथड अप्लाई करना है और एक हार्ड लेयर चाहिए, पेंट से भी हार्ड लेयर चाहिए और सुरक्षित लेयर चाहिए, ताकि हमारा जो आयरन से बना हुआ जो भी प्रोडक्ट है, चाहे वो एक गाड़ी हो, चाहे वो एक कुछ भी चीज़ हो दोस्तों, तो उसको कंट्रोल किया जा सके, उसको रस्टिंग होने से बचाया जा सके, इसके लिए एक पाउडर कोटिंग, पाउडर का एक कोट उसके ऊपर चढ़ाया जाता है। तो होता क्या है ये मेथड में हम देख लेते हैं। तो in this method a polymer resin, a pigment and some other ingredients are melt, mixed, cooled and ground into a uniform powder. यानी कि बहुत सारे ऐसे पॉलीमर रेजिन्स, कुछ पिगमेंट्स होते हैं कलर्स के लिए एंड कुछ और इंग्रेडिएंट्स होते हैं जो कि मेंशन नहीं किया हुआ है, वो सभी को ना पिघलाया जाता है, मेल्ट किया जाता है, फिर उसको मिक्स किया जाता है, उसको ठंडा किया जाता है एंड उसको वापस से ग्राउंड किया जाना है, यानी कि उसको पीसा जाता है पाउडर के फॉर्म में, एकदम यूनिफॉर्म। जैसे आप चेहरे पे पाउडर कैसे लगाते हो, एकदम सॉफ्ट पाउडर, वैसे ही यूनिफॉर्म पाउडर एकदम फॉर्म में पीसा जाता है, उसको पाउडर बना दिया जाता है और ये पाउडर को स्प्रे किया जाता है पॉलिश मेटल के ऊपर। जो भी मेटल से बने हुए आर्टिकल्स होंगे वो एकदम पॉलिश किया जाता है सबसे पहले एंड उसके बाद ये पाउडर के स्प्रे के फॉर्म में इसको स्प्रे किया जाता है। और वो भी कौन से टेक्निक से स्प्रे किया जाता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक स्प्रे डिपोजिशन एक टेक्निक होता है, ईएसडी जिसको बोलते हैं, उसके थ्रू इसके ऊपर स्प्रे करके वो पूरा पाउडर का कोटिंग उसके ऊपर चढ़ा दिया जाता है। और ये जो पाउडर का कोटिंग होता है ये बहुत ही हाईली ड्यूरेबल होता है, यानी कि लंबे समय तक चलता है, जल्दी खराब नहीं होता है, बहुत हार्ड भी होता है और सुंदर भी दिखता है, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे पिगमेंट्स मिलाए हुए हैं ना, तो कलर के वजह से ये काफी अट्रैक्टिव और सुंदर दिखता है। तो बहुत सारे लोग ये पाउडर कोटिंग करवाते हैं अपने आर्टिकल्स के ऊपर जो भी मेटल से बने हुए चीजें होते हैं। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा एनोडाइजिंग। तो एनोडाइजिंग की अगर बात करें तो ये एक ऐसा टेक्निक है जिसमें एक प्रोटेक्टिव लेयर जो है वो फॉर्म किया जाता है naturally on the surface of aluminium metal. कोई भी एल्यूमिनियम का मेटल के ऊपर जो है ना ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके उसके ऊपर किया जाता है। और ये टेक्निक से होता क्या है कि एक क्लीन लेयर जो है, प्रोटेक्टिव लेयर जो है किसी भी मेटल्स के ऊपर हम चढ़ा सकते हैं, जिसके हेल्प से वो गंदा ना हो, जिसके वजह से उसके ऊपर जंग ना लगे और बहुत सारी चीज़ें होती है जिसकी वजह से वो क्लीन एंड मेंटेन रहे। तो ये जो एनोडाइजिंग जो टेक्निक है ना वो इलेक्ट्रोलिसिस से किया जाता है, आपको पता ही है। इलेक्ट्रोलिसिस यानी ये कैथोड होता है, एक एनोड होता है, ये सभी चीज़ आपने पहले के चैप्टर्स में पढ़े भी हैं। तो कैथोड एनोड के ऊपर फिर इलेक्ट्रिसिटी पास करके उसमें रिएक्शंस होते हैं एंड वही रिएक्शंस के ऊपर से ये जो एल्यूमिनियम मेटल्स का जो ऊपर का लेयर जो है वो तैयार होता है। तो बहुत सारे कुकिंग यूटेंसिल्स होते हैं, आपको पता ही है, बहुत सारे बर्तन होते हैं, ग्रिडल्स होते हैं, फिर कुकर्स होते हैं आजकल देखा जाए तो, एंड बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं जिसके ऊपर ये एनोडाइजिंग किया जाता है ये टेक्निक के द्वारा। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये भी चीज़ आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट एंड लास्ट टॉपिक आप देख सकते हो जो कि है सेरामिक।
तो सिरामिक क्या होता है नॉर्मली, जैसे कि आपको पता है कि ceramic is a heat resistant substance form by kneading an inorganic substance in water, यानी कि एक इनऑर्गेनिक सब्सटेंस को पानी के साथ नीड करके, यानी कि मसल के आप पानी के साथ मिक्स करके उसको शेप दिया जाता है, उसको सुखाया जाता है, हार्ड किया जाता है हीट करके। और बहुत सारे ऐसे टाइप के सिरामिक्स आपको देखने मिलेंगे। सिरामिक्स इज नथिंग बट जैसा आपका टाइल्स होता है ना दोस्तों, वो भी एक सिरामिक का टाइप होता है, ठीक है, सिरामिक प्रोडक्ट होता है। तो हम लोग यहाँ पे देखेंगे बहुत सारे कॉमन सिरामिक जो है आज के डेट में यूज होते हैं। तो कौन कौन से होते हैं ये आप समझोगे तो आपको ईजिली समझ में आ जाएगा कि एग्जैक्टली ये क्या टॉपिक है, ठीक है। तो पहला जो सेरामिक का टाइप है वो है पोर्सेलिन। तो पोर्सेलिन मटेरियल आपको पता ही होगा, this is a hard translucent and white colour ceramic, यानी कि बहुत कड़क होता है, चमकदार होता है, ट्रांसलूसेंट और सफेद कलर का सेरामिक होता है। क्यों सफेद कलर का होता है? Because it is made up by using a white clay. White clay को क्या बोलते हैं नॉर्मली? काउलिन, जो कि चाइना मिट्टी बोलते हैं ना, चीनी मिट्टी, सफेद कलर के आपके जितने भी जिसको हम लोग डिनर सेट्स बोलते हैं दोस्तों, तो डिनर सेट डिनर सेट जो मिट्टी से बनता है वो चाइना क्ले से ही बनता है, काउलिन से ही बनता है, और वो जो प्रोडक्ट होता है ना उसको पोर्सिलिन मटेरियल बोलते हैं। फ्यूज कंडक्टर होते हैं, आपको पता है पुराने जमाने में बड़े बड़े मोटे मोटे, तो वो भी पोर्सिलिन मटेरियल से ही बनता है। तो ये चीज़ आपको याद रखना है। सेकंड यहाँ पे जो टाइप का सेरामिक सबसे ज़्यादा यूज होता है वो है बोन चाइना। तो बोन चाइना नॉर्मली क्या होता है, it is made by adding some ash of the animal bone, यानी कि मिट्टी के अंदर, चाइना की मिट्टी के अंदर बहुत सारे जो एनिमल्स के बोन होते हैं ना, उसके जो राख बच जाते हैं, ऐश जिसको बोलते हैं, राख जो बच जाते हैं ना, वो इस चाइना क्ले के अंदर मिक्स किया जाता है ताकि और ज़्यादा वो मजबूत हो सके। फेल्सपार डाला जाता है, मटेरियल है फेल्सपार, और फाइन सिलिका, सिलिकॉन जो होता है ना, फाइन सिलिका, वो डाला जाता है ताकि जो ये पोर्सिलिन मटेरियल्स जो है ना उससे भी ज़्यादा हार्ड बन सके। इसीलिए ये सेरामिक का ज़्यादा इस्तेमाल भी किया जाता है जहाँ पे हार्डनेस की बात आती है। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूँ कि सेरामिक क्या होता है और कौन से दो टाइप के सेरामिक है, पोर्सिलिन एंड बोन चाइना, ये भी आपको क्लियर हो गया होगा, समझ में आ गया होगा। ठीक है दोस्तों, तो इसी के साथ हमारा ये जो टॉपिक है ये भी खत्म होता है एंड इसी के साथ हमारा ये जो चैप्टर है दोस्तों वो भी खत्म होता है। तो we will study the next chapter, जो भी आपके लिए नया चैप्टर होगा। ऑलमोस्ट हमने फोर्टीन चैप्टर करा दिया, फिफ्टीन सिक्सटीन तो पहले ही हमने खत्म करा दिया था दोस्तों। तो अगर हम चाहेंगे तो सेवनटीन चैप्टर या फिर जो भी आपको जैसा डिमांड रहेगा उसके हिसाब से, कुछ लोग फिफ्थ चैप्टर भी डिमांड कर रहे थे, जैसा डिमांड आएगा दोस्तों प्लीज़ ये वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा कि आपको कौन से चैप्टर चाहिए, फिफ्थ चैप्टर या फिर सेवनटीन चैप्टर, जो भी आपका डिमांड ज़्यादा रहेगा उसके हिसाब से हम बना देंगे। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूँ कि हमारा ये जो चैप्टर था आपको समझ में आ गया होगा। विल स्टडी नेक्स्ट चैप्टर जो भी रहेगा इन द नेक्स्ट लेक्चर. तब तक के लिए thank you so much for watching this video. And आपको अगेन मैं बोल रहा हूँ कि अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, अगर यूजफुल लगा है फ्रेंड्स, समझ में आया है, तो ये प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को शेयर करो, मैक्सिमम शेयर करो, सो दैट जो ये मेहनत करके मैं वीडियो बना रहा हूँ ना तो ये सही हाथों तक पहुंच सके फ्रेंड्स। तो इसमें आप लोग का रोल बहुत बड़ा होगा। मेरा काम है दोस्तों मेहनत करके वीडियोस बनाना, लेकिन आप लोग का भी उतना ही काम है कि पढ़ाई करो, अच्छे से कंसेप्चुअल नॉलेज क्लियर करो और ये वीडियो को आगे शेयर करो ताकि मैक्सिमम लोग को ये वीडियोस पहुंच सके और आप इन शॉर्ट मेरी मदद इनडायरेक्टली कर पाओ। क्लियर है दोस्तों? तो फटाफट से वीडियो को लाइक करो, शेयर करो। चैनल पे नहीं हो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को हिट कर देना ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.